PCS current news में अभी की खबर है, हैजा के इलाज के लिए नई वैक्सीन को मंजूरी। हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी WHO ने दक्षिण कोरिया में यूबायोलॉजिक्स कंपनी लिमिटेड द्वारा निर्मित Euvichol-S नामक एक नई मौखिक हैजा वैक्सीन को प्री क्वालिफाइड कर दिया है। चलिए अब जानते हैं Euvichol-S वैक्सीन के बारे में। यह एक निष्क्रिय मौखिक टीका है। यह मौखिक हैजा वैक्सीन यानी ओ सी वी यूविचोल प्लस का सरलीकृत फॉर्मुलेशन है। यह यूविचोल और यूविचोल प्लस के बाद वर्तमान में WHO prequalification सूची में हैजा के टीकों के एक ही परिवार का तीसरा उत्पाद है। चलिए अब जानते हैं हैजा के बारे में। यह एक जानलेवा संक्रामक रोग तथा सार्वजनिक स्वास्थ्य के लिए खतरा है। हैजा एक जीवाणुजन्य रोग है जो vibrio cholerae जीवाणु से आंत के संक्रमण के कारण होती है। इसका संक्रमण अक्सर हल्का या लक्षणों के बिना होता है, हालांकि कभी-कभी गंभीर हो सकता है। इसका संक्रमण दूषित जल पीने या दूषित भोजन खाने से होता है। इसके लक्षणों में डायरिया, उल्टी, मांसपेशियों में ऐंठन आदि शामिल है। अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। हैजा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह एक जानलेवा संक्रामक रोग है। दो, यह रोग vibrio cholerae जीवाणु के कारण होता है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।